हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से हमारे एक और नए वीडियो पर। तो दोस्तों, अगर आप अपने whatsapp का blue tick hide करना चाहते हो, जैसे कि अगर आपके फ्रेंड ने आपको मैसेज किया और आप उसे जब तक रिप्लाई नहीं दोगे तब तक उसके पास blue tick नहीं जाएगा, तो इसके बारे में आज मैं आपको पूरा डिटेल्स में समझाने वाला हूं। तो वीडियो पर अंत तक बने रहे, बीच में स्किप ना करें। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपना एक whatsapp ओपन कर लेना है। तो whatsapp ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे देखिए मेरा नाम आ रहा है, मेरा दूसरा whatsapp है, तो मैं इस पर सिंपली क्लिक करता हूँ। तो गाइस यहाँ पे देखिए हाई हेलो का मैंने मैसेज कर रखा है, बट मैंने मैसेज सीन कर लिया, लेकिन यहाँ पे blue tick नहीं आ रहा है। तो गाइस ये कैसे आएंगे, तो इसके बारे में आज पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूँ कि इनको हाइड कैसे करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं सिंपली यहाँ पे मैसेज करता हूँ हेलो how are you. तो दोस्तों सिंपली ये दूसरे whatsapp पर मैसेज चला जाएगा। तो सिंपली गाइज यहाँ पे देखिए ये मैसेज चला गया, मैं अपने दूसरे whatsapp पर चला जाता हूँ। तो गाइज यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे देखिए ये कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा दूसरे whatsapp का। तो गाइज यहाँ पे देखिए ये मैसेज आ चुका है सिंपली। तो गाइज यहाँ पे देखिए मैंने इस मैसेज को सीन कर लिया, बट वहाँ पे अनसीन बताएगा। यहाँ पे देखिए गाइज मैं दूसरे whatsapp पर क्लिक करता हूँ, तो गाइज यहाँ पे देखिए सिंपली अनसीन बता रहा है। तो गाइज इस, इसको अगर मैं रिप्लाई करूँगा तो ही सीन बताएगा। तो मैं गाइज यहाँ पे लिख देता हूँ हाई। तो गाइज यहाँ पे देखिए अब फिर से उस whatsapp पे चलते हैं। यहाँ पे देखिए गाइज यहाँ पे blue tick आ चुका है। तो गाइज इसकी सेटिंग्स कैसे करते हैं तो इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो गाइज वीडियो को ध्यान से देखना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना whatsapp एप्लीकेशन ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पे देखिए राइट साइड में थ्री डॉट्स दिखाई दे रही है सबसे ऊपर, तो सिंपली इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे देखिए सबसे पहला ही ऑप्शन आ रहा है जीबी सेटिंग्स। अगर आपने जीबी whatsapp इंस्टॉल नहीं कर रखा है तो इसको पहले इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं सिंपली इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे देखिए फिर से सबसे पहला ही ऑप्शन आ रहा है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी। तो सिंपली मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज आपको सिंपली स्क्रॉल बार करते रहना नीचे। स्क्रॉल बार करने के बाद गाइज यहाँ पे देखिए सब ब्लू टिक्स आफ्टर रिप्लाई। तो गाइज इसका मतलब है कि अगर आप मैसेज को सीन करोगे तो blue tick नहीं जाएगा, आप उसको रिप्लाई करोगे तो ही blue tick जाएगा। तो गाइज इसको ऑफ नहीं रखना है, इसको परमानेंटली ऑन कर देना, जिससे कि अगर आप अपने फ्रेंड को रिप्लाई दोगे तो ही blue tick जाएगा, नहीं तो उसको लगेगा कि आपने मैसेज सीन ही नहीं किया। I hope guys आपको वीडियो में कुछ सीखने को मिला होगा। अगर कुछ सीखने को मिला तो लाइक कर दीजिए, और हाँ, ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.